हम भजन के लिए सत्संग के लिए प्रयास करें, कोशिश करें, प्रयत्न करें, भजन तो तभी होगा जब प्रभु कराएंगे, लेकिन आप और में कोशिश कर सकते हैं। मैंने किसी विर्द संत के मुख से सुना था, बुले बेटा, सो काम छोड़कर नहाना, हजार काम छोड़कर खाना और एक लाख काम छोड़कर भी भजन करना था। और आज हमने क्या है कि जीवन में इस गिंती को बिल्कुल उल्टा कर दिया है। भजन का काम सबसे अंत में है। और उसमें आपका मेरा दोश नहीं है, ये आपका मेरा स्वहज स्वभाव है। भगवान से विमुख रहना ये जीव का स्वभाव है। तो इसलिए आप सब लोगों के इस प्रयास से हमको ये जो दो-तिन दिनों का ये समय मिला है कोशिश करना कि हम लोग यहां पर बैठें तो किवल सुनने के लिए नहीं हम यहां पर आएं तो अपने मन में एक भाव भरा उद्धिश लेकर आएं। कि ना हम वसामी वई कुंठे योगी नाम रिदय नचा मद भक्त यत्र गायंती तत्र तिष्ठा मी नारत है। बस अपने मन की अपने भाव की भूमी आप ऐसे तयार करके आना। भक्तमाल जिस प्रकार श्रीमत भागवत स्री कृष्ण का वांग में स्वरूप है। उसी प्रकार श्रीमत भक्तमाल भक्ति का वांग में स्वरूप है। भागवत की कथा श्रवन करने से तो संसारिक कामना की भी पूर्ती होती है, लोकिक और पारलोकिक दोनों कामनाओं की पूर्ती होती है, ध्यान से सुनना, श्रीमत भागवत की कथा श्रवन करने से लोकिक और पारलोकिक कामनाओं की पूर्ती होती है, और श्रीमत भक्तमाल की कथा श्रवन करने से समस्त कामनाओं का नाश हो जाता है कामनाओं का नाश होता है और हिर्दय में निर्मल प्रेम का स्पुरन होता है हिर्दय में विशुद भक्ति का प्रकाश होता है भक्त माल का एक एक चरित्र भक्त माल की एक एक भक्त गाथा शाम सुंदर को अपने प्र पहुंचें लेकिन श्री हनुमान जी राम कथा के ऐसे रसियां हैं कि वो जरूर कथा सुनने आते हैं ठीक इसी प्रकार विंदावन के अनुभवी महापुरुशों का ये अनुभव है कि जहां श्रीमत भक्तमाल की कथा होती है वहां और कोई सुने या न सुने लेकिन बाल समय हुआ कथा कहते ब्रंदावन का वास भी आपने किया है संतों की कृपा प्रसादी भी आपको मिली है आप अपने जीवन का कोई चमतकार सुनाईए कि कि आपने अब तक क्या पाया है तो मैंने कहा कि मेरे जैसा अन अधिकारी व्यक्ति जिसके पास न तो ज्यान है न ध्यान है न सैयम है न साधन है मेरे जैसा नितांत अन अधिकारी व्यक्ति यहाँ बैठ कर इस इस गादी पर बैठ कर इस थान पर बैठ कर और भगवान की कथा का अमृत खुद भी पीता है दूसरे को भी पिलाता है प्रभू की और संतों की क किरिपा का इससे बड़ा चमतकार और क्या होगा कि कहा ना होई सतसंगतें देखो तिल और तेल मोल तोल सब फिर गयों पायो नाम फुलेल धूल वायू का संग करती है आसमान छू लेती है जल का संग करती है की चड़ हो जाती है जीवन में सबसे महत पूर्ण बात ये है कि हम किसका संग करते हैं कैसा संग करते हैं सत्संग के अभाव में समस्त गुणों से भरा व्यक्ति भी अपने जीवन को बेकार खो देता है और यदि प्रभु कृपाज से सत्संग मिल जाए तो श्रिमद राज़ा प्रसंग प्रसिद्ध है गुस्वामी जी ने कहा उल्टा जपत जगत सब जाना इतना पूर्वकृत पाप है बाल्मी की का कि संत कहते हैं बेटा एक बार राम नाम बूलो उसके मुझ से राम नहीं निकलता बूले हमारे मुझ से ये नाम निकलता ही नहीं तुलसी पिछले पाप थे हरी चर्चा न सुहाथ आपको सक्संग के लिए समय नहीं मिलता आप कहते हो कि हमारे पास तो टाइम नहीं है सक्संग के लिए तो ये मत समझना आप बहुत बड़े आदमी बन गए ये समझना कि हमारे पूर्व का पाप इतना अधिक है कि हमको जीवन में प्रभु ने सत्संग के लिए दो घड़ी भी नहीं दी प्रभु चाहते ही नहीं कि दो घड़ी हम अपना विशे और वासनाओं से मैला मन लेकर उनके चर्णों में जाकर बैठें भाग पाए सो पाईए और कोई प्रश्न करें कि सत्संग से क्या होता है तो संतों का अनुभव है साथ द्वीप नौखंड में गुरु से बढ़ो न कोई करता करें न कर सके गुरु करें सुभू बड़े हरी के जना बड़े हरी के जना जो बात दवा से बनना सके वो बात दुआ से होती है और अगर मुर्शिद काविल हो तो फिर बात खुदा से होती है भारत के संतों का तो ऐसा गौरव रहा है भारत के संतों की ऐसी गरिमा ऐसी कृपा रही है कि यहां के संतों ने कृपा करके अन अधिकारी जीवों को भी प्रभु के चर्णों की शरन का अधिकारी बनाया है भक्तमाल में एक बड़ी सुंदर कथा आती है आज वैसे तो प्रथम दिन था तो कुछ विवस्था के कारण मुझे भी आने में विलंब हुआ और कथा आरंब में भी विलंब हुआ लेकिन एक छोटा सा निवेदन मैं कर दू कल और परसों ऐसा नहीं होगा ठीक साड़े छे बजे यहां हरी नाम आरंब होगा और पौने साथ बजे मैं कथा कहने के लिए प्रस्तुत हो जाओंगा और ठीक नो बजे तक ही यहां कथा का समय रहेगा क्योंकि समय के अनुशासन में रहना ऐसा मेरा सिध्धान्त है आप लोग भी प्रत्न करना कि समय की सीमा में ही रहकर यहां पर आना समय थोड़ा सा है पर फिर भी मैं प्रयास करूँगा कि आज एक छोटा सा भाव जरूर निवेदन कर दूँ अक्तमाल में एक बड़ी सुंदर एक कथा आती है कि एक पर बड़े भजनानंदी संत थे और अपने साथ संतों की जमात लेकर भ्रहमन किया करते थे एक नगर से दूसरे नगर हरी नाम का प्रसार करते डोलते थे खुब संतों की जमात उनके संग में थी एक नगर से निकल रहे थे शांज ढल गई और उन्होंने सोचा कि आज तो यहीं इसी नगर में कहीं न कहीं पढ़ाव डाल कर स्री ठाकुर जी की सेवा करना चाहिए आगे की यात्रकल संपादित करेंगे प्राटय काल जिस उद्यान में ठहरे थे उस उद्यान की स्वामी नी उसने अपने भवन के जھरोखे से संतों और संतों की जबात को देखा मन बड़ा प्रसन हुआ मन बड़ा आहलादित हुआ जो सुख हो तो संत घर आए सो सुख हो तो नहीं सुपनेव कोटिक ती रथ नाए बिना बुलाए या बुलाने पर जिस दिन संत के चरण घर में पड़ें उस दिन तो उस दिन को उत्सव का दिन समझना चाहिए, उल्लास का दिन समझना चाहिए मुद्मंगल मैं संत समाजू जुग जग जंगं तीरत राजू दूर से संतों का दर्शन किया, मन बुद्धी निर्मल हो गई सादू नाम दर्शनम पुन्यम सादू का दर्शन भी मन को निर्मल कर देता है जिस प्रकार चंदन के व्रिक्ष को चंदन की सुवास बांटनी नहीं पड़ती अपितु चंदन के व्रिक्ष से जो भुजंग लिप्टा रहता है वो भी सुवासित हो जाता है कोई अगर चंदन के विक्ष को काटने के लिए आये तो जिस कुलाडी से विक्ष काटा जाता है चंदन का विक्ष तो उस कुलाडी को भी अपनी स्वास देता है यही संत का लक्षन है जो निकट आता है उसका कल्यान होता है प्रत्यक्ष आ प्रत्यक्ष संत ते होए न कारज हानी, संत से लाभी होता है तो उस युवती ने संतों का और संत के समू का दर्शन किया मन बुद्धी बड़ी, निर्मल हो गई, पावन हो गई मन में आया, मन में बड़ा उल्लास जगा की दोड़ कर जाऊं इन संतों का प्रणाम करूं, चरणामरित लूं लेकिन तत्काल विचार हो आया कि मैं हूँ कौन वो वस्तुते एक वेश्या थी वेश्या का भवन था और उसी वेश्या का वो उद्ध्यान था जहां वो संत आकर ठिके थे मन में विचार करने लगी कि निश्चित रूप से ये संत जानते नहीं है कि मैं कौन हूँ अगर इनको मालूम होता कि ये स्थान मेरा है, ये स्थान किसी वेश्या का है तो ये कभी यहां विश्यान नहीं करते अब मन में बड़ा द्वंद हुआ कि निकट जाऊं अगर निकट जाऊंगी तो संत लोग संकोच में पढ़ जाएंगे जो दो घड़ी यहां रुके हैं वो भी नहीं रुकेंगे तो मन में यही द्वंद चल रहा है और कान में संतो का किया हरिनाम संकीर्तन हरी नाम संकीरतन के मधुर स्वर हरी नाम की मधुर ध्वनी वेश्या के कान में पड़ी निश्टित रूप से पूर्व जनम का उसका कोई पुन्य रहा होगा जो संतों ने उसके प्रांगन को जहां कोई उदार व्यक्ति, जहां कोई भला व्यक्ति देखना भी पसंद नहीं करे जिसकी एक संबान्य व्यक्ति की देखने में भी रुची ना हो वहां संतों ने आकर अपना डेरा डाला संतों ने आकर वहां अपना स्थान बनाया स्री ठाकुर जी को विराजमान किया हरी नाम हुआ, सत्संग हुआ, भगवत सेवा हुई, निश्चित रूप से कोई उसका पुन्य रहा होगा, या फिर ना जाने कौन सी बात पर दयानी दिरीज जाते हैं, भगवान की कृपा अहेतुकी भी होती है, जिसका कोई हेतु ना हो, जिसका कोई कारण ना हो, लेकिन उसके मन में द्वंद है, कि संतों के निकट जाऊं या नहीं जाऊं। मन में द्वंद चल रहा है, और कान में हरी नाम की स्वर पढ़ने लगे। मन मोहना मुरली धरा, मन मोहना मुरली धरा, हे नंद नंद ना, हे राधा माधवा, मन मोहना मुरली धरा, हे नंद नंद ना, हे राधा माधवा, मन मोहना मुरली धरा, हे मन मोहना मुरली धरा, हे नंद नंद ना, हे राधा माधवा, कथा हो, तो खुब साब्धान होकर बैठकर शवन करना, बिना हिले डुले, लेकिन जब संकीरतन हो, तो कोई भी ऐसा नहीं रहे यहाँ पर, जो ताली नहीं लगाए और अपसे मुख से हरिना मुख चारण नहीं करे, कोई भी आपने से ऐसा नहीं आ रहे ना चाहिए। मन मोहना ए मुरली धरा मन मोहना पुरली धरा, ते नंद नंद ना ते आजा माधवा, ते नंद नंद ना ते राथा माधवा, ए मन मोहना है पुरली धरा, मन मोहना है पुरली धरा, ए मन मोहना है पुरली धरा, मन मोहना है पुरली धरा, ए मन मोहना है पुरली धरा, ए मन मोहना है पुरली धरा, मन मोहना है पुरली धरा, ए नंद नंद ना ते राथा माधवा, गोविन्द जै जै, गोपाल जै जै,